हाय एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का CUET SuperGrads by Toprankers के यूट्यूब चैनल पर। मैं पंकज सर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का सेशन बहुत ही खास होने वाला है उन बच्चों के लिए जो बच्चे बीटेक तो करना चाहते हैं बट वो जेई जैसे बहुत बड़े एग्जामिनेशन को फेस नहीं करना चाहते, तो उनके लिए आज का वीडियो बहुत खास है। क्यों? क्योंकि आप बीटेक कर सकते हैं और वो भी विदाउट जेई का एग्जाम दिए। अब आप सोचेंगे कि सर ये कौन सा ब्लफ मार रहे हैं आप अपने वीडियो को लाइक करने के लिए। नहीं, कोई ब्लफ नहीं है। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है उन बच्चों के लिए जो कि जेई नहीं देना चाहते बट बीटेक करना चाहते हैं, और वो भी अच्छी यूनिवर्सिटी से, अच्छे कॉलेज से, और इसलिए ताकि उनको अच्छा कैंपस मिले, अच्छा पैकेज मिले, अच्छा प्लेसमेंट मिले। तो ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। और अब शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले हम बात करेंगे कि सर हम बीटेक कर रहे हैं, वो भी कहां से? दिल्ली यूनिवर्सिटी से। अच्छा, हम ऐसी छोटी मोटी जगह से नहीं कर रहे हैं बीटेक, हम डीयू से कर रहे हैं। तो ये बहुत बड़ा नाम है अपने आप में। उसके बाद हम यहां पर जाएंगे तो हम जेई के थ्रू नहीं जाएंगे। तो जेई के थ्रू नहीं जाएंगे तो फिर हम यहां पर कैसे जाएंगे? इसका खुद का कोई एग्जाम है क्या? जी हाँ, इसका खुद का एक एग्जाम है और ये एग्जाम का नाम है CUET। जी हाँ, CUET के एग्जाम के थ्रू आप यहां पर जा सकते हैं। अब ये कैसे जा सकते हैं विदाउट जेई, समझ लेते हैं। तो 2011 में है ना, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा फंडेड एक सेंटर का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली में, जहां पर उसका नाम रखा गया था CIC, cluster innovation center, जहां पर फिलहाल अभी आपको IT and MI यानी कि information technology and mathematical innovation में बीटेक डिग्री दी जाती है। और ये एक बहुत ही यूनिक सा कॉम्बिनेशन है, यानी कि IT के साथ में मैथमेटिकल इनोवेशन, तो यानी कि कोडिंग के बारे में और यहाँ पर आगे उसके बारे में और भी डिटेल चीजें आपको यहाँ पर सिखाई जाएंगी और इसका फ्यूचर जो है वो बहुत ब्राइट है। साथ ही साथ आने वाले टाइम में इसके लिए बहुत सारे बच्चों को जानकारी होगी जो कि अभी फिलहाल बहुत कम है। यानी कि अगर हम बात करें जेई के कंपैरिजन में तो जेई के थ्रू जो बच्चे बीटेक करते हैं और CUET के थ्रू जो बीटेक करते हैं उनमें भी बहुत सारे बच्चों को अभी, अभी अवेयरनेस नहीं है, है ना, कि अच्छा हमारे पास में CUET के थ्रू भी बीटेक करने का ऑप्शन है, वो भी डीयू से। तो इसलिए इस वीडियो को बहुत ध्यान से समझिएगा, क्योंकि आप डीयू से करने वाले हैं बीटेक, कहीं छोटी मोटी जगह से नहीं करने वाले हैं। साथ ही साथ यहाँ पर जो कॉम्बिनेशन मिला है आपको बीटेक डिग्री के लिए वो भी बहुत अच्छा है, जो कि फ्यूचर में आपको बहुत ही फ्रूटफुल रिजल्ट देने वाला है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आप जानते हैं कि कोडिंग का जो भविष्य है वो बहुत ही ब्राइट है। तो बात करते हैं सर यहाँ पर क्या हो रहा है। यहाँ पर हमें डीयू से करने का तो मौका मिल रहा है, तो सर कैसे करेंगे, कैसे करेंगे और थोड़ा बहुत इस बीटेक डिग्री के बारे में हमें इंफॉर्मेशन दीजिए। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि भैया ये जो है ये 4 साल का प्रोग्राम है, है ना। इसकी जो ओवरऑल फीस है वो 70 से 75,000 के बीच में है, यानी कि बहुत कम फीस में आपका जो है बीटेक कंप्लीट हो जाएगा। सही से बात है कि आप जब अच्छे गवर्नमेंट कॉलेजेस या यूनिवर्सिटी से पढ़ाई करते हैं तो वहाँ पर फीस जो है काफ़ी कम होती है, रीजनेबल होती है और वहाँ पर आपको जो कैंपस मिलता है, वहाँ पर जो आपके पास में क्राउड आता है, जो बच्चे आते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं, क्योंकि एक पर्टिकुलर एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करके आपको मिलते हैं, तो आपको अच्छा कैंपस मिल जाता है, अच्छा स्टूडेंट का बेस मिलता है, वहाँ पर अच्छी फैकल्टीज आपको मिलती हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आपको श्योर होते हैं आप कि आपको अच्छा प्लेसमेंट मिलेगा और अच्छे पैकेज भी मिलेंगे, ठीक है। हालांकि अभी इनका खुद का प्लेसमेंट सेल नहीं है, बट हम आगे बात करेंगे कि अच्छा प्लेसमेंट कैसे मिलता है अगर इनका प्लेसमेंट सेल नहीं है तो भी, ठीक है। चलिए तो बात ये करते हैं भैया कि यहाँ पर चार साल का कोर्स है, सेवेंटी सेवेंटी फाइव के बीच में इनकी ओवरऑल ट्यूशन फीस है। आपको यहाँ पर क्या क्राइटेरिया फुलफिल करना पड़ेगा, आपको एक लैंग्वेज चूज करना पड़ेगा, वो लैंग्वेज हिंदी, इंग्लिश या जो भी आप लैंग्वेज लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं। प्रेफर्ड लैंग्वेज है इंग्लिश, और साथ ही साथ आपका एक डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट होना चाहिए, खासतौर पे वो सिर्फ और सिर्फ मैथ्स या अप्लाइड मैथमेटिक्स ही हो सकता है, यानी कि ये बीटेक कोर्स सिर्फ मैथमेटिक्स वालों के लिए है, इस बात का ध्यान रखेंगे। साथ ही साथ आपको जनरल टेस्ट देना पड़ेगा। इस जनरल टेस्ट के अंदर क्या आएगा, आपका क्वांट्स आएगा, आपका रीजनिंग आएगा, आपका जीके एंड करंट अफेयर आएगा, ठीक है। फिर यहाँ पर अगर अभी बात करें कि इसका जो मैक्सिमम स्कोर है वो 650 का है, बट 2022 और 2023 के कट ऑफ को अगर हम देखें तो 604.5 एंड 595.2, यानी कि काफी अच्छा कट ऑफ गया है। इसका मतलब ये है कि पेपर इजी आता है इसलिए कट ऑफ थोड़ा सा हाई गया है, बट कट ऑफ अगर हाई गया है तो भी ये कंपटीशन तो आपका कहीं ना कहीं बढ़ाएगा ही बढ़ाएगा। बट यहाँ पर इस कंपटीशन को आप इजीली क्रैक कर सकते हैं, फेस कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं उसके बारे में भी आपको मैं बताने वाला हूँ। तो ये आपको जानकारी मिल गई कि भैया चार साल का कोर्स है, क्या फीस है, क्या आपका क्राइटेरिया रहने वाला है और क्या आपका टोटल स्कोर होगा, उसमें से आपको कितना कट ऑफ निकाल लेना चाहिए अभी दो साल के हिसाब से, ठीक है। अभी अगर हम बात करते हैं सर यहाँ पर कि आपने कहा था कि इनका खुद का प्लेसमेंट सेल नहीं है, फिर भी अच्छे प्लेसमेंट और अच्छे पैकेज यहाँ से आपको मिल सकते हैं। क्यों मिल सकते हैं? पहली बात, आप डीयू के अंदर बैठे हुए हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि जितनी भी कंपनीज होती हैं वो हमेशा ऐसे यूनिवर्सिटी के साथ में टाई अप्स करती हैं जहां पर अच्छी फैकल्टीज होती हैं, देश भर के अच्छे बच्चे वहां पर आते हैं, उनका कैंपस बहुत अच्छा होता है, ठीक है। तो डीयू उनमें से एक है जहां पर बहुत अच्छी फैकल्टीज आपको मिलेंगी, अच्छा कैंपस मिलेगा, सारी सुविधाएं आपको मिलेंगी और देश भर के चुने हुए बच्चे वहां पर आपको मिलने वाले हैं। तो हर एक कंपनी के साथ में इनका टाई अप होता है और वहां पर ये श्योर करते हैं कि आपको हंड्रेड परसेंट इंटर्नशिप मिलाए मिले। साथ ही साथ यहाँ पर जो इंटर्नशिप मिलता है वो भी बहुत अच्छी अच्छी कंपनी के थ्रू मिलता है और ये इंटर्नशिप के बाद एश्योर आपको करते हैं कि आपको परमानेंट प्लेसमेंट भी मिलेगा, ठीक है। अगर हम बात करें एवरेज जो प्लेसमेंट हुआ है उसमें जो पैकेज गया है वो 10.5 लाख पर एनम गया है, जो कि काफी ठीक ठाक सा प्लेसमेंट है। साथ ही साथ अगर हम बात करें जो हाईएस्ट पैकेज गया है वो 31.5 लाख पर एनम गया है। तो अगर आप जेई नहीं देना चाहते हैं, आप अच्छी यूनिवर्सिटी से बीटेक करना चाहते हैं और ठीक ठाक सा पैकेज चाहते हैं, तो ये ऑप्शन आपके लिए बहुत अच्छा है। साथ ही साथ आपको यहाँ पर जो बीटेक जिस चीज़ में मिल रहा है वो है IT and MI, जो कि अभी फिलहाल बाकी जगह पर इसके ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल नहीं होंगे। और डीयू से अगर आप ये करते हैं तो आगे आने वाले टाइम में आपको बहुत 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 ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। अब बात करते हैं कि सर ठीक है हम कर लेंगे, बट सर CUET एग्जाम को कैसे क्रैक करें, हम अपने डोमेन स्पेसिफिक मैथमेटिक्स को कैसे इंप्रूव करें, हम कैसे लैंग्वेज टेस्ट में अच्छा करें, कैसे हम जनरल टेस्ट में अच्छा करें, तो उसके बारे में भी मैं आपको थोड़ा बहुत बता देता हूं। सबसे पहले अपने कंसेप्चुअल नॉलेज पर काम करिए। कंसेप्चुअल नॉलेज का मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल अगर आप लैंग्वेज की बात कर रहे हैं तो इंग्लिश में जो आपकी वोकेबलरी है, ग्रामर है, उस पर बहुत फोकस करें, बेसिक बेसिक चीज़ों पर फोकस करें, उसको और इंप्रूव करने की कोशिश करें। कैसे और इंप्रूव कर सकते हैं वो भी मैं आपको सोल्यूशन देने वाला हूँ। साथ ही साथ अगर हम डोमेन स्पेसिफिक मैथमेटिक्स की बात करें तो अपने क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस को बहुत अच्छे से पढ़ें, है ना। हर एक चैप्टर को इंपॉर्टेंस दें, हर एक चैप्टर को कनेक्ट करें दूसरे चैप्टर से, और हर एक चैप्टर को कनेक्ट करके चीज़ों को आसान बनाने की कोशिश करिए। अपने अप्रोच पर काम करिए, कैसे सवालों को और इजी तरीके से अप्रोच किया जा सकता है, क्योंकि क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस तो आपसे पूछा जाएगा मैथमेटिक्स में, बट वहां पर जो सवाल आते हैं बोर्ड एग्जामिनेशन में सेम सवाल यहाँ भी, भी पूछे जाएंगे, बट यहाँ पर आपको ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से उसको सॉल्व करना है। वहां पर आपको कम समय मिलेगा, ज्यादा से ज्यादा सवाल आप करेंगे तब जाके आपका सिलेक्शन होगा। यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी होती है तो उसका भी हमें ध्यान देना होता है। तो यहाँ पर जब हम ऑब्जेक्टिव पेपर देते हैं तो हमें अपने अप्रोच पर बहुत काम करना है, हमें सोल्यूशन पे काम करना है। हमारी जो सोल्यूशन है वो छोटे-छोटे होने चाहिए, हमारे तरीके बहुत ही फाइन तरीके होने चाहिए, शॉर्टेस्ट तरीके होने चाहिए, तब जाके हम वहां पर उस कंपटीशन को अच्छे से फेस कर पाएंगे। तो अपने कंसेप्चुअल नॉलेज को बिल्ड करिए, अपनी अप्रोच पर काम करिए, साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जरूर देख लीजिए। आजकल बहुत सारी किताबें अवेलेबल हैं जहां पर चैप्टर वाइज आपको पीवाईक्यूज मिल जाते हैं। पीवाईक्यूज करने से आपको फायदा ये होता है कि आपको एग्जामिनर का माइंडसेट समझ में आता है, आपको समझ में आता है कि यार एग्जामिनर किस टाइप के सवाल पूछ रहा है, किस तरफ उसका ज्यादा रुझान है, किस टाइप के सवाल बार-बार रिपीट हो रहे हैं। आ, कुछ सवाल तो ऐसे होते हैं जो बिल्कुल सेम डेटा के साथ रिपीट होते हैं, कुछ सवाल ऐसे कंसेप्चुअली कि कंसेप्ट सेम लग रहा है, डेटा अलग-अलग तरीके से प्रेजेंट किया जा रहा है, पूछा जा रहा है, बट उसमें कंसेप्ट हमारा सेम ही आ, लग रहा है। तो कंसेप्चुअली भी सवाल रिपीट होता है। तो पीवाईक्यूज करने से हमें ये फायदा मिलता है कि हमें फ्लेवर समझ में आता है, हमें थोड़ा सा माइंड समझ में आता है, और हमें प्रिपरेशन करने में भी आसानी होती है कि हमें क्या पढ़ना है एक्चुअली में और क्या बिल्कुल नहीं पढ़ना है, ठीक है ना। तो हम अननेसेसरी अनरिलेवेंट चीजें पढ़ेंगे कोई फायदा नहीं है, हमें बिल्कुल रिलेवेंट रहना है, उसके लिए हमें पीवाईक्यूज देखने होते हैं। साथ ही साथ आपको अपने स्पीड पर और अपने एक्यूरेसी पर फोकस करना है। पहले आप फोकस करें अपने एक्यूरेसी पर, यानी कि अगर आपने कोई सवाल को छुआ तो वो सही होना चाहिए, तो इस पर सबसे पहले फोकस करिए और धीरे-धीरे अपनी स्पीड को इंप्रूव करिए। इसके लिए आप ऑनलाइन टेस्ट दे सकते हैं, यानी कि सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट दे सकते हैं। इससे फायदा ये होता है कि आपको पता चलता है कि आपको किस सवाल में कितना समय देना चाहिए था, आपने कितना दिया, और आपने कितना सही किया, कितना गलत किया, कहाँ पर स्कोप है कि आप उसको सही कर सकते हैं, कहाँ कहाँ आप गलतियाँ कर रहे हैं, ये आपकी जो परफॉर्मेंस है उसे ग्राफिकली आपको दिखा देता है अगर आप ऑनलाइन टेस्ट देते हैं तो। साथ ही साथ टाइम का भी ध्यान आपको रहता है कि अच्छा इसको गिवन टाइम पीरियड में ही करना है, नहीं तो हमारा टाइम निकल जाएगा और हम अपने नंबर ऑफ क्वेश्चन जो हमें अटेम्प्ट करने थे वो नहीं कर पाएंगे, और अगर हम इतने नंबर ऑफ क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर रहे हैं तो फिर हम रेस से बाहर हो जाएंगे। तो टाइम बाउंड प्रैक्टिस जरूर कीजिए, इससे आपको बहुत बहुत फायदा होता है अपनी स्पीड को, अपनी एक्यूरेसी को, साथ ही साथ अपने नॉलेज को चेक करने में, और आप देख पाते हैं कि आप कितना और कैसे परफॉर्म कर रहे हैं और कहां पर आपको स्कोप है, कहां पर गुंजाइश है सही करने की। साथ ही साथ पढ़िए, अपने आप को टेस्ट कीजिए, फिर उसका एनालिसिस कीजिए कि आपने क्या सही किया, क्या गलत किया। सही किया तो अच्छी बात है, गलत किया तो कहाँ गलत किया, क्यों गलत किया, उसे कैसे सही किया जा सकता है। साथ ही साथ जो गलत किया है उसके लिए उस चैप्टर को फिर से रिविजिट कीजिए, उसको रिवाइज कीजिए, उसको पढ़िए, और ये प्रोसेस आप दोहराइए तब तक जब तक आप अपने आप को एक अच्छे मुकाम पर नहीं पा रहे हैं। यानी कि आपको लग रहा है कि अच्छा अब मुझे लग रहा है अब मैं बेटर पोजीशन पे आ गया हूँ, और वो कैसे पता चलेगा? जब आप फिर से अपने आप को टेस्ट करेंगे और अपनी परफॉर्मेंस को देखेंगे कि अच्छा अब मैं इंप्रूव कर रहा हूँ, है ना। मैंने पहला टेस्ट दिया, दूसरा टेस्ट दिया, तीसरा टेस्ट दिया, और धीरे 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 मेरा लेवल जो है वो इंक्रीज हो रहा है, मेरा जो परफॉर्मेंस है वो बहुत अच्छा होते जा रहा है। ये आप अगर करेंगे, ये आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि अब मैं सही रास्ते पे जा रहा हूँ, ठीक है। अब इसमें हम आपकी क्या हेल्प कर सकते हैं, हमारा जो यूट्यूब चैनल है जहां पर आप ये वीडियो देख रहे हैं, वहां पर आपको पूरा का पूरा फ्री कंटेंट जो है, अगर हम डोमेन स्पेसिफिक मैथमेटिक्स की बात करें तो उसके जो पीवाईक्यूज हैं वो भी आपको मिल जाएंगे। साथ ही साथ अगर आपको चैप्टर वाइज उन चैप्टर पर बहुत अच्छी कमांड करनी है तो आप इसे भी देख सकते हैं, ये आपके क्लास ट्वेल्थ के लिए भी बेनिफिशियल है, साथ ही साथ आपके कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए भी चैप्टर वाइज बहुत ज्यादा बेनिफिशियल है। उसके अलावा आप पीवाईक्यूज देखिए, ये जानने के लिए कि अच्छा सवाल पेपर में कैसे पूछे जाते हैं, ऑब्जेक्टिव के साथ कैसे खेला जाता है, कैसे हम सही जवाब तक पहुंच सकते हैं, उसको भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद ये तो हो गई मैथमेटिक्स की बात। अगर हम बात करें जनरल टेस्ट की, जिसमें आपसे क्वांट्स पूछा जाएगा, रीजनिंग पूछा जाएगा, जीके या करंट अफेयर पूछा जाएगा, तो उसकी भी प्लेलिस्ट आपके पास तैयार है। आपके पास में टॉपिक वाइज सारे क्वांट्स और रीजनिंग के प्लेलिस्ट तैयार है। साथ ही साथ यहाँ पर हर एक टॉपिक को बहुत डिटेल में आपको समझाया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर इनके पीवाईक्यूज भी आपसे डिस्कस किए गए हैं, चाहे वो लॉजिकल रीजनिंग के हों, चाहे वो क्वांट्स के हों, चाहे वो जीके या करंट अफेयर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हों। तो आपको किसी टॉपिक पर कमांड करना है तो उसके लिए भी आपके पास प्लेलिस्ट तैयार है, और अगर आपको पीवाईक्यूज देखना है वो भी आपके पास अवेलेबल है। आपको सिर्फ चैनल को विजिट करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और प्लेलिस्ट को सेव करना है, ठीक है। अब अगर हम बात करते हैं इंग्लिश के लिए, तो भैया अभियान सर से अच्छा और कौन मिलेगा आपको। अभियान सर की सारी प्लेलिस्ट, चाहे वो टॉपिक वाइज प्लेलिस्ट हो, चाहे पीवाईक्यूज हो, ये सारी प्लेलिस्ट आपके पास ऑलरेडी हमारे चैनल पर है। आप जाके विजिट करें इस आप शेड्यूलिंग कर लें डेली बेसिस पर कि आपको दो से तीन, तीन से चार कौन सा वीडियो देखना है, अपने नोट्स बनाने हैं, उसको फिर रिवाइज करना है। और अगर आपको किसी भी वीडियो को देखते समय कोई भी डाउट आता है तो आप उसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके वो पूछ भी सकते हैं। हम एज सुन एज पॉसिबल जैसे उसे देखेंगे आपको रिवर्ट करेंगे, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये सारी चीजें अगर आप फॉलो करते हैं तो आप बहुत अच्छे मार्क्स लेके आ सकते हैं और आप डीयू से बीटेक आराम से कर पाएंगे, बट आपको इसको फॉलो करना पड़ेगा। आप हमसे अगर कोई भी जानकारी चाहते हैं, कोई भी नोट्स चाहते हैं, पीडीएफ चाहते हैं, हैंड रिटन नोट्स चाहते हैं, तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल जो है उसे ज्वाइन कर लेना चाहिए। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और चैट बॉक्स में मिल जाएगी। यहाँ पर हम रोजाना जो भी यूट्यूब पर सेशन लेते हैं उसकी पीडीएफ शेयर करते हैं और भी चीजें नोट्स के फॉर्म में, फॉर्मूला शीट हो गया या वीडियो की लिंक्स हो गई, ये भी हम यहाँ पर चैनल पे शेयर करते हैं। तो आप इसे ज्वाइन कर लेंगे तो आपसे कोई भी आ, मतलब आपको किसी भी तरह का कुछ भी नुकसान नहीं होगा। साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर आ, हमारे कोर्सेज को अगर देखना चाहते हैं तो आप हमारे वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। एक दो मिनट का समय दें, आप हमारे कोर्सेज में क्या-क्या चीज़ें हम प्रोवाइड करते हैं, क्या-क्या बेनिफिट्स हैं हम, हमें ज्वाइन करने की, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। और अगर आपको कोई क्वेरी रह जाती है और आप कॉल पे बात करना चाहते हैं तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको आज के सेशन में मजा आया होगा और आपने कुछ ना कुछ नया सीखा होगा और कुछ ना कुछ नई चीजें आपको पता चली होंगी जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर सेशन अच्छा लगा हो, आपको समझ में आए हो कि हाँ यार ये चीज़ तो बहुत अच्छी बता गए सर, तो आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह से और हमारी पूरी टीम इसी तरह से आती रहती है और आपको कुछ ना कुछ आपके एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ग्रो करने के लिए कुछ ना कुछ देती जाती है, ठीक है। अपना ख्याल रखिए। Thank you so much.